चलिए मैं मंजरी जानते प्रतिक्रिया क्या कहेंगे जिसरा से जो सवाल मैंने योगे जी से कहा है आपसे भी वही करूँगा 66 दिन यानि कि दो महिने से ज्यादा का वक्त 15 राज्य जमतला सवा दरजन से ज्यादा राज्य यहाँ पर इस नियाया यात्रा के जरिये कॉंग्र कि यह कुछ काम लेकर नहीं जा रहे हैं जनता के लिए इनोंने क्या किया पिछले साथ सालों में जो अभी यूगे जी बात कर रहे हैं कि दो अजार शुदा के पहले भारत कहता था कि जहां चोटे से चोटे शहर में भी अपने आपसे प्रक्षित महिन करते थे कहीं भी आत की बात हो रहे हैं 2014 से पहले 2014 की बात कि बात कि हमने है fierce like जिनकी आप तरण वागत पर चाहूंगा और न खाने दूगा चलिए बिलकुल मंजडी यहां पर रोकूँगा योगे जी आपको भी यहां पर रोकूँगा वक्त इजास नहीं देरा चर्चा की बढ़ाने को लेकर लेकिन इस तरह से बात की जाए भारत निया यातरा को लेकर भारत जोड़ो निया यातरा तो कहीं न कहीं इस को लेकर कॉंग्रेस एक बार फिर यह बात कहती नजर आरे कि कॉंग्रेस को मजबूती ही तो मिलेगी लेकिन ये राजनितिक यातरा नहीं है फिलाल दोनों ही महमान मजडी जेंजी और योगेश यातर जी बहुत बहुत इसको कहीं न कहीं राममंदीर के प्राइण परतिस्था कारिकरम से भी जोड़ कर देखा जा रहा है क्योंकि यो कयास लग रहा है जो चर्चा है वो यहीं है कि राममंदीर जैसे बड़े और भव्वे कारिकरम के परभाव में ना होने कभी एक बड़ा संदेश यातरा की सबी कॉंग्रेसी की जित्ते भी दिगजनेता हैं वो यातरा में वैस्त होंगे और 22 जनवरी को जो है प्राइण परतिस्था का भव्वे कारिकरम अध्या में आयुजित होने जा रहा है लेकिन जिस तरह से देखा जाए जो शेत्र कबर कर रही है बनिया राहुल गंदी क कि यातरा कहीं न कहीं लोग सबा चुनाव से उसको देखा जा रहा है अब फिलाल इसका असर कितना होगा नफरत के बादार में महबत की दुकान चलेगी या फिर जिस तरह से बीजेपी इसको लेकार तंज कस्ती नजर आ रही है उसका ज्यादा असर यहां पर देखने को मि